रुक करते हैं खबरों वाले शेयर्स का। हमारे साथ आशीषा जुड़ चुकी हैं पूरा अपडेट लेकर। आशीषा, गुड मॉर्निंग, बताइए।
जी हाँ, सबसे पहले Axis Bank की बात करेंगे तो एक बड़ी block deal हो सकती है आज के ट्रेडिंग सेशन में, जहां बेन कैपिटल अपना 1.1 परसेंट स्टेक Axis Bank में बेचना चाहता है। कल के मार्केट प्राइस के से कंपेयर करें तो 2 परसेंट के डिस्काउंट पे ये डील हो सकती है। 1100 1109 रुपीस प्रति शेयर का फ्लोर प्राइस है और करीब करीब 3700 करोड़ की ये टोटल डील हो सकती है। तो इस block deal के चलते Axis Bank पर आज एक्शन देखने को मिल सकता है। इसके अलावा KIOCL की बात करते हैं तो कंपनी का एक पेलेट प्लांट है मैंगलोर में, जहां ऑपरेशंस टेम्पररी सस्पेंड कर दिए गए हैं। कंपनी का मानना है कि रॉ मटेरियल अवेलेबिलिटी नहीं है, कमजोर है, आयरन और फाइंस अनअवेलेबल है, जिसके चलते उन्होंने पेलेट प्रोडक्शन टेम्पररी सस्पेंड कर दिया है। तो इस खबर के चलते इस स्टॉक में भी नेगेटिव एक्शन देखने को मिल सकता है। इसके अलावा ऑल कार्गो गति की बात करते हैं, मंथली अपडेट्स आए हैं नवंबर के महीने के लिए, जहां टोटल वॉल्यूम्स 99 केटी के आसपास आए हैं। ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देखें तो 4 परसेंट का ग्रोथ है, लेकिन मंथ ऑन मंथ बेसिस पर स्लाइट 12 परसेंट का डिक्लाइन देखने को मिला है। मैनेजमेंट का मानना है कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पर हायर बेस होने के बावजूद स्ट्रॉन्ग 4 परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला है। इसके अलावा laurus labs की बात करते हैं तो कंपनी की एक wholly owned subsidiary Laurus Synthesis Private Limited के फैसिलिटी में इंस्पेक्शन हुआ था, यूएसएफडीए का इंस्पेक्शन हुआ था कंपनी की आंध्र प्रदेश फैसिलिटी में। यूएसएफडीए ने फॉर्म 483 इश्यू किया है पांच ऑब्जर्वेशंस के साथ और कंपनी ने क्लैरिफाई किया है कि इन ऑब्जर्वेशंस का रिप्लाई कंपनी यूएसएफडीए को स्टिपुलेटेड टाइमलाइन में दे, दे देगी। लेकिन अभी के लिए ये नेगेटिव खबर है, जिसके चलते laurus labs पर आज स्ट्रीट की नजर रहेगी। इसके अलावा एसआरएफ लिमिटेड की भी बात कर लेते हैं तो कंपनी ने चार प्लांट सेटअप करने का कमीशन करने की बात की थी एक्सचेंजेस को और उन चार प्लांट्स में दो प्लांट्स ऑलरेडी कमीशन हो चुके हैं। 225 करोड़ के एग्रीगेट कॉस्ट पर ये प्लांट्स कमीशन हो चुके हैं। इसके अलावा Indian Bank की बात करते हैं तो क्यूआईपी ऑलरेडी खुल चुका है और अब रिपोर्ट्स की माने तो 4500 करोड़ का ये टोटल क्यूआईपी साइज है। तो फंड रेजिंग के चलते कई बैंक्स पिछले कुछ दिनों से फोकस में रहे हैं और अब Indian Bank भी फोकस में रहेगा। इसके अलावा Orient Green की बात करते हैं तो उन्होंने एक्सचेंजेस को बताया कि board of directors fund raising consider करेंगे और 15 दिसंबर को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की बैठक होगी जहां ये फंड रेजिंग प्लान्स कंसिडर किए जाएंगे। इसके अलावा Wipro की बात करते हैं तो Wipro और आरएसए ने मल्टी ईयर कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है। बड़ी डेवलपमेंट है Wipro के लिए, जिसके चलते इस स्टॉक में भी एक्शन देखने को मिलेगा। और लास्टली आईपीओ मार्केट, उसमें भी काफी एक्शन देखने को मिलेगा।
दो नए आईपीओज आज से खुलेंगे, डोम्स इंडस्ट्रीज और इंडिया शेल्टर फाइनेंस का आईपीओ आज खुलेगा, तीन दिन तक खुला रहेगा। फिफ्टींथ दिसंबर लास्ट डे होगा अप्लाई करने के लिए, जिसके चलते प्राइमरी मार्केट में भी एक्शन देखने को मिलेगा।
बिल्कुल, थैंक यू आशीष आपका ये पूरा अपडेट देने के लिए। तो प्राइमरी मार्केट में भी एक्शन रहेगा और ढेर सारी खबरें भी हैं जिसके चलते आज इन खबरों, इन स्टॉक्स में एक्शन देखने को मिल सकता है।